हेलो प्यारे बच्चों, Hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। हम्म मुझे पता है आपको कहानी सुनना बहुत पसंद है। तो बच्चों, आज मैं आपके लिए एक नवी कहानी लेकर आई हूँ, जिसका नाम है बंदर के दोस्त। आप सुनेंगे कहानी? चलो शुरू करते हैं कहानी बंदर के दोस्त। एक दिन एक बंदर कहीं जा रहा था। रास्ते में उसे एक चुईया मिली। कौन मिला उसे? एक चुईया। चुईया ने उससे कहा, नमस्ते। किसको कहा? बंदर को। आज आप बहुत खुश दिख रहे हो, कहाँ जा रहे हो? बंदर मामा बोले, मेरा नाम बंदर है, मैं स्कूल जा रहा हूँ। मेरी शिक्षिका का नाम एकता गुप्ता है, वह मेरा स्कूल है। मेरे स्कूल का नाम Dayal Singh public school SECTOR-7 करनाल में है। वाह वाह, तुम तो बहुत अच्छे हो, जाओ स्कूल जाओ। बंदर आगे चला। आगे उसे एक बिल्ली मिली। कौन मिली? बिल्ली। बिल्ली ने कहा, नमस्ते, आज आप बहुत खुश दिख रहे हो, कहाँ जा रहे हो बंदर मामा? बंदर बोला, मेरा नाम बंदर है, मैं स्कूल जा रहा हूँ। मेरी शिक्षिका का नाम एकता गुप्ता है, वह मेरा स्कूल है और मेरे स्कूल का नाम Dayal Singh public school SECTOR-7 करनाल में है। बिल्ली बोली, वाह वाह, तुम तो बहुत अच्छे हो, जाओ स्कूल जाओ। बंदर आगे चला।
बंदर मस्त मस्त होकर स्कूल जा रहा था। अचानक बंदर के पास एक बस आकर रुक गई। क्या रुक गई? बस। पो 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 पो। पो पो। बंदर रुक गया। बंदर ने देखा कि एक बहुत बड़ी लाल रंग की बस बच्चों को लेकर स्कूल जा रही थी। बस के ड्राइवर ने बंदर के सिर पर प्यार से हाथ रखा और पूछा, तुम बहुत खुश दिख रहे हो, कहाँ जा रहे हो? बंदर बोला, मेरा नाम बंदर है, मैं स्कूल जा रहा हूँ। मेरी शिक्षिका का नाम एकता गुप्ता है, वह मेरा स्कूल है। मेरे स्कूल का नाम दयाल सिंह पब्लिक स्कूल करनाल है। यह सुनकर ड्राइवर बहुत खुश हुआ। उसने कहा, मैं भी स्कूल जा रहा हूँ, आओ तुम्हें मैं बस में छोड़ दूंगा। बंदर खुशी खुशी बस में बैठ गया। कहाँ बैठ गया बंदर? बस में बैठ गया और वह स्कूल पहुंच गया। कहाँ पहुंच गया? स्कूल पहुंच गया। बंदर बस से उतरा। बंदर बस से उतरा। उसने उतरकर सबको टाटा बाय बाय किया और खुशी खुशी स्कूल के अंदर चला गया। कहाँ चला गया बंदर? स्कूल के अंदर। तो प्यारे बच्चों, आपको कहानी कैसी लगी? सभी बच्चे इस कहानी को अपनी मम्मा से सुनेंगे और फिर अंत में दिए हुए प्रश्नों के उत्तर देंगे। ठीक है बच्चों, बाय बाय, thank you.